ओके, class9 स्टूडेंट्स, आप लोगों का पहला पेपर हो चुका है फ़िज़िक्स का, और पेपर बहुत मुश्किल नहीं था, दरमियाना पेपर था। अ, इसके बाद आपका जो नेक्स्ट पेपर है कल वो है इस्लामियात का। जो इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है उनको पहले देख लेते हैं, फिर आपके पास शॉर्ट क्वेश्चन और आयात को डिस्कस करेंगे। पहला जो, अ, मौज़ूआती मुताला है, जो, अ, चैप्टर है, उसका सवाल नंबर एक और सवाल नंबर दो आपने करना है, जो एक्सरसाइज में मौजूद है, जो उसकी, अ, एंड ऑफ द चैप्टर जो क्वेश्चन होते हैं उनमें मौजूद है। जो चैप्टर नंबर टू, अ, है उसमें भी सवाल नंबर दो और सवाल नंबर तीन करना है आप लोगों ने। अ, मुताला नंबर तीन में जो यानी चैप्टर नंबर थ्री में आपके पास जो सवाल नंबर तीन है एक्सरसाइज का वो बहुत अहम है, और जो नंबर चार है उसमें आपने सवाल नंबर दो और तीन करना है। ठीक हो गया यहाँ तक। तो फर्स्ट थिंग कि आप लोगों ने जो, अ, चार चैप्टर्स हैं आपके, उनमें से सवाल नंबर, अ, चैप्टर नंबर वन में से वन टू, और चैप्टर नंबर टू में से टू थ्री, और चैप्टर नंबर थ्री में से थ्री, और चैप्टर नंबर फोर में से टू एंड फोर करना है, राइट। अच्छा, अब ये जो नोट लिखा हुआ है, नोट ये है कि जो बाकी, अ, सवालात हैं, अ, पहले तो आप लोगों ने ये सवाल बहुत अच्छे से तैयार कर लेने हैं। दूसरी चीज़ ये कि अगर जो बाकी सवाल रह जाएंगे, जैसे इसमें आप सवाल नंबर एक और दो बहुत अच्छे से तैयार कर रहे हैं, बाकी सवालों की हेडिंग्स आपने जो है, शह सुर्खियाँ जो हैं यानी हेडिंग्स जो हैं वो आप लोगों ने पढ़ जानी है, क्योंकि कम अज़ कम अगर वो आ जाए तो आप लोग अटैम्प्ट कर सकें। तो आई थिंक लॉन्ग क्वेश्चन के लिहाज से डाउट क्लियर हो चुका होगा कि आप लोगों ने, अ, one two three four five six seven, seven question बहुत अच्छे से तैयार करने हैं और बाकियों की हेडिंग्स देख लेनी है। इसके बाद आपके पास ये पेज आ जाता है, अ, सवाल, अ, सूरह अनफाल जो है उसमें अहम आयात देखते हैं। सूरह अनफाल का रुकू नंबर एक, आयत नंबर दो, नौ और सात। इसी तरह सूरह अनफाल का रुकू नंबर दो, आयत नंबर फोर्टीन, फिफ्टीन, सेवनटीन। सूरह अनफाल का रुकू नंबर तीन, आयत नंबर तेईस, चौबीस, छब्बीस। सूरह अनफाल का रुकू नंबर चार, आयत नंबर इकतीस, तैंतीस और पैंतीस। और लास्ट में, अ, सूरह अनफाल का रुकू नंबर पाँच, आयत नंबर थर्टी नाइन से लेकर फोर्टी टू का, अ, तर्जुमा, पहला हिस्सा जो तर्जुमा है वो करना है। तो ये मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, रुकू नंबर एक से आयत नंबर दो, नौ, सात, रुकू नंबर दो से आयत नंबर फोर्टीन, फिफ्टीन, सेवनटीन, तीन से ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी सिक्स, रुकू नंबर चार से थर्टी वन, थर्टी थ्री, थर्टी फाइव और रुकू नंबर पाँच से थर्टी नाइन से लेकर फोर्टी टू तक। इसके बाद जो, अ, रुकू नंबर छः है उसकी तमाम आयात करनी है, और रुकू नंबर सात की आयत नंबर पचास और बावन और पचपन यानी फिफ्टी, फिफ्टी टू एंड फिफ्टी फाइव करनी है। उसके बाद जो आपने नोट करना है कि हर रुकू की पहली और आखिरी आयत का तर्जुमा लाजमी तैयार करना है। दर्ज ज़ैल, अ, रुकुआत के मुख्तलिफ सवालात और किस, बच्चों को ओके ठीक है। तो जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो हर रुकू के, यानी सूरह अनफाल है या बाकी है, इनके तमाम आप लोगों ने तैयार करने हैं। अहदीस जो इम्पोर्टेंट है वो है अहदीस नंबर एक, तीन, चार, आठ और दस। अहदीस में अहदीस नंबर एक, तीन, चार, आठ और दस, राइट। और बाकी आया बाकी अहादीस का तर्जुमा और हेडिंग याद करनी है, राइट। जिन बच्चों ने तैयारी नहीं की वो अभी ये कर लें तो उनका पेपर अच्छा हो जाएगा।